Welcome to new lesson. कल के लेसन में हमने बात की थी अबाउट कीवर्ड्स। आपने समझा था कितने टाइप के कीवर्ड्स होते हैं। चार टाइप के कीवर्ड्स होते हैं जिनके बारे में हमने बात की थी कि वो कीवर्ड्स क्या होते हैं, कैसे उन्हें लिखा जाता है। सो, कल हमने एक चीज देखी थी कि एक चीज थी क्लोज वेरिएंट, राइट। उससे हो क्या रहा था कि मेरी एड मिस स्पेलिंग्स, सिनोनिम्स प्लस ऐसे वर्ड्स जिनकी सिमिलर मीनिंग हो, उस पे भी मेरी ads चल रही थी। ठीक है, अब होगा क्या कि इससे आपके पास बहुत ही इररेलेवेंट ट्रैफिक आने लगे। फॉर एग्जाम्पल सपोज करो आपने कीवर्ड है आपका डिजिटल मार्केटिंग, ठीक है, कोई की और ये आपने यूज किया है सपोज करो फ्रेज मैच। अब कोई एड रन कर रहा है वर्स्ट डिजिटल मार्केटिंग पे, तभी भी आपकी एड दिखेगी। क्यों दिखेगी? क्योंकि आपने यूज किया हुआ है फ्रेज मैच और डिजिटल मार्केटिंग एक साथ दिख रहा है। तो ये सिचुएशन आपके लिए अच्छी नहीं है। तो ऐसे सिचुएशन से बचने के लिए गूगल ने एक आपको बहुत ही अच्छी अच्छा ऑप्शन दिया है, and that is called negative keywords. जैसे आप नाम से समझ सकते हो, नेगेटिव कीवर्ड्स का मतलब ऐसे कीवर्ड्स या ऐसे वर्ड्स जिन पे आपकी एड ना दिखे, उन्हें हम कहते हैं negative keywords. For example suppose करो आपका कीवर्ड है फ्रेज मैच में डिजिटल मार्केटिंग। इसका मतलब क्या है कि आप गूगल से कह रहे हो कि भैया गूगल, अगर डिजिटल मार्केटिंग एक साथ दिखे तो तुम मेरी एड दिखा देना। इसके साथ साथ आपने ये भी कह दिया कि जो इसके क्लोज वेरिएशन है उस पे भी मेरी एड दिखा देना। अब कोई आया और उसने सर्च किया हमारा वर्स्ट डिजिटल मार्केटिंग कंपनी, अब बताओ क्या आपकी एड दिखेगी? बिल्कुल दिखेगी। क्यों? क्योंकि डिजिटल और मार्केटिंग एज अ फ्रेज आ रहा है ना, एक साथ आ रहा है, बट इसमें वर्स्ट भी आ रहा है, इससे तो आपका ब्रांड डाइल्यूट होगा। तो आप कर क्या सकते हो, अब आप इस वर्स्ट को अगर बना दो नेगेटिव कीवर्ड तो आपकी एड नहीं दिखेगी, है ना जबरदस्त चीज। अब देखो नेगेटिव कीवर्ड को हम यूज कैसे करते हैं। तो जैसे आपने कल पढ़ा था, जो मेन कीवर्ड्स थे हमारे वो चार टाइप के थे। पहला था ब्रॉड मैच, दूसरा था क्या था जी बताओ, broad match modifier, and then we had phrase match, and the last one was exact match. ये चार ऑप्शन थे, ठीक है। पहला ब्रॉड मैच, दूसरा ब्रॉड मैच मॉडिफायर, तीसरा phrase match and the last one is exact match. अब जो आपका नेगेटिव कीवर्ड्स हैं, यहां पे ब्रॉड मैच होता है, फ्रेज मैच भी होता है, एग्जैक्ट मैच भी होता है, बट ब्रॉड मैच मॉडिफायर नहीं होता, ब्रॉड मैच मॉडिफायर नहीं होता। और google जो है वो बहुत ही बहुत ही बहुत ही ज्यादा शाना है। इधर क्या होता था, आपकी एड क्लोज वेरिएंट्स पे भी दिखती थी। मतलब अगर मेरा कीवर्ड है डिजिटल मार्केटिंग, तो मेरी एड इनके क्लोज वेरिएंट्स पे भी दिखेगी। इससे क्या था कि google की अर्निंग पोटेंशियल ज्यादा था। या आपने कीवर्ड तो चूज किया डिजिटल मार्केटिंग, बट क्योंकि google इसके क्लोज वेरिएंट्स पे भी ऐड दिखा सकता है, google का अर्निंग पोटेंशियल बढ़ जाता है। नेगेटिव कीवर्ड्स में क्लोज वेरिएंट्स कुछ नहीं होते। मतलब अगर आपने कोई कीवर्ड सर्च लगाया है, नेगेटिव कीवर्ड, वो है वर्स्ट, मतलब वर्स्ट पे आप कोई अगर कीवर्ड सर्च हो रहा है वर्स्ट हो जहां पे, तो आपकी ऐड नहीं दिखेगी, बट इसके क्लोज वेरिएंट्स पे आपकी ऐड दिखेगी। ठीक है, क्लोज वेरिएंट्स पे आपकी ऐड दिखेगी। यहां पे थोड़ा सा ही डिफरेंस है नॉर्मल कीवर्ड्स में और यहां। ठीक है जी, अब देखो नेगेटिव कीवर्ड मैच टाइप जो था, अब इसको एक बार और समझते हैं। पहला नेगेटिव कीवर्ड मैच टाइप कौन सा था? ब्रॉड मैच। ठीक है, सपोज करो आपका कीवर्ड है क्रिकेट बैट। ये क्या कीवर्ड है? नेगेटिव कीवर्ड। क्या नेगेटिव कीवर्ड बनाया आपने? क्रिकेट बैट। कौन सा वाला? ब्रॉड मैच वाला, ब्रॉड मैच वाला। अब होगा क्या, सपोज करो किसी यूजर ने सर्च किया क्रिकेट बैट दिल्ली, ठीक है, आपका कीवर्ड क्या है? नेगेटिव कीवर्ड क्रिकेट बैट, और उसने सर्च क्या किया है? क्रिकेट बैट दिल्ली। अब ये देखो, क्या आपका जो कीवर्ड है वो इसमें है? क्रिकेट बैट है, बिल्कुल है, तो आपकी एड यहां नहीं दिखेगी। ठीक है, अब सपोज किसी ने सर्च मारा बैट दिल्ली क्रिकेट, यहां पे भी आपकी एड नहीं दिखेगी। क्यों नहीं दिखेगी? क्योंकि क्रिकेट भी है और बैट भी है। पोजीशन मैटर नहीं करता, एज लॉन्ग एज ये वर्ड्स हैं पोजीशन मैटर नहीं करता। ठीक है जी, तो ये सिंपल आपका क्या है, broad match. Broad match negative keyword में क्या होता है, अगर आपका कीवर्ड यूजर के सर्च टर्म में है, चाहे उसकी पोजीशन कोई भी हो, तो आपकी एड उस कीवर्ड पे नहीं आएगी। बहुत ही बहुत ही बहुत ही ज्यादा आसान। दूसरा फ्रेज मैच, मतलब फ्रेज मैच अगेन ये कौन सा वाला है, नेगेटिव कीवर्ड। ठीक है, अब फ्रेज मैच में क्या होगा, जो भी आपका कीवर्ड है, सपोज करो आपका कीवर्ड है क्रिकेट बैट, अब अगर यूजर ने सर्च किया बैट क्रिकेट, बताओ क्या आपकी एड यहां नहीं दिखेगी या दिखेगी? आपकी एड दिखेगी। क्यों दिखेगी? क्योंकि आपने लिखा था क्रिकेट बैट, उसने सर्च क्या किया है बैट क्रिकेट, तो ऑर्डर आगे पीछे है, राइट, ये एग्जैक्ट फ्रेज नहीं है, तो आपकी एड यहां दिख जाएगी। सपोज करो उसने क्या सर्च मारा, क्रिकेट बैट इन दिल्ली, यहां आपकी एड नहीं दिखेगी। क्यों नहीं दिखेगी? क्योंकि ये cricket bat as a phrase यहां पे यूज हो रहा है। ठीक है, तो बहुत ही बहुत ही बहुत ही ज्यादा सिंपल है फ्रेज मैच नेगेटिव कीवर्ड भी। अगेन क्या मतलब है फ्रेज मैच नेगेटिव कीवर्ड का, कि जो भी आपका कीवर्ड है एज अ फ्रेज अगर वो सर्च टर्म में है तो आपकी एड नहीं दिखेगी। बहुत ही ज्यादा आसान। एंड द लास्ट वन जो सबसे सिंपल है वो है एग्जैक्ट मैच। मतलब अगर आपका कीवर्ड एग्जैक्टली अवेलेबल है सर्च टर्म में तो आपकी एड नहीं दिखेगी। फॉर एग्जाम्पल मेरा नेगेटिव कीवर्ड है क्रिकेट बैट, अब यूजर अगर सर्च करेगा क्रिकेट बैट, बस उसी सिचुएशन में मेरी एड नहीं दिखेगी। नेगेटिव कीवर्ड में क्लोज वेरिएशन वगैरह कुछ नहीं होता, सिनोनिम पिनोनिम्स कुछ नहीं मानता है गूगल। ठीक है, बहुत ही बहुत ही बहुत ही ज्यादा सिंपल है। अब देखो आप नेगेटिव कीवर्ड्स बना कैसे सकते हो, कैंपेन में कैसे डाल सकते हो। सो, सबसे इजी तरीका है, आप एक यहाँ पे जाओ और देखो आ रहा है नेगेटिव कीवर्ड लिस्ट, आप नेगेटिव कीवर्ड लिस्ट बना लो, राइट। टूल्स पे गए और नेगेटिव कीवर्ड लिस्ट पे गए और प्लस किया और लिस्ट का नाम लिख दो, ठीक है। यहाँ पे लिख दो नेगेटिव कीवर्ड्स और यहाँ पे अपने कीवर्ड लिख दो। तो सपोज मैंने लिखा क्रिकेट बैट, ठीक है। अब ये मैं सपोज लिखना चाहता हूं एग्जैक्ट मैच नेगेटिव कीवर्ड, तो कैसे लिखूंगा, सेम आगे पीछे क्या लगा दूंगा, ब्रैकेट, और इसे कर दूंगा सेव, ठीक है। अभी एक है, इसमें मैं चाहूं तो क्या कर सकता हूं, देखो आ रहा है ना एग्जैक्ट मैच, और लिख सकता हूं। तो मैं सिंपल यहां पे जाके करूंगा प्लस और, और नेगेटिव कीवर्ड्स ऐड कर सकता हूं। सपोज मैंने लिख दिया हॉकी स्टिक और इसे मैंने कर दिया सेव। अभी देखो इसको मैंने ऐसे ही छोड़ा हुआ है, अगर मैं इसको क्लिक करूंगा तो देखो ऑप्शन है, अभी क्या है ये ब्रॉड मैच, तो चाहूं तो मैं इसे फ्रेज मैच भी कर सकता हूं या मैं चाहूं तो एग्जैक्ट मैच भी कर सकता हूं, और इसको मैं कर दूंगा सेव, ठीक है। बहुत ही इजी तरीके से हमने नेगेटिव कीवर्ड लिस्ट बना ली। अब इसी लिस्ट को हम अपने कैंपेन पे जाके अप्लाई कर देंगे जब भी हम कैंपेन बनाएंगे। अभी हमने कैंपेन बनाया नहीं है इसलिए हम अप्लाई नहीं कर सकते। जब हम कैंपेन बनाएंगे तो वहां इजीली जाके इस नेगेटिव कीवर्ड लिस्ट को हम अप्लाई कर सकते हैं, राइट। तो मैं एक बार सम अप कर देता हूं। हमने आज पढ़ा नेगेटिव कीवर्ड्स। नेगेटिव कीवर्ड्स का मतलब क्या है, ऐसे कीवर्ड्स जिन पे आपकी एड ना दिखे उसे हम कहते हैं नेगेटिव कीवर्ड्स। नेगेटिव कीवर्ड्स में कोई सिनोनिम, कोई, आ, आ, कोई आपका क्लोज वेरिएशन कुछ गूगल नहीं मानता है। और नेगेटिव कीवर्ड्स आपके तीन टाइप के होते हैं, पहला ब्रॉड मैच, दूसरा फ्रेज मैच, तीसरा एग्जैक्ट मैच। ब्रॉड मैच में क्या होता है, जो भी आपका कीवर्ड है वो किसी भी ऑर्डर में अगर सर्च टर्म में अवेलेबल है तो आपकी एड शो नहीं होगी। Then we have phrase match. Phrase match में क्या होता है, जो भी आपका कीवर्ड है वो एज अ फ्रेज अवेलेबल होगा तो आपकी एड नहीं दिखेगी। और last one is exact match, आपका keyword as it is available होना चाहिए तो आपकी एड नहीं दिखेगी। देन हमने देखा इसको इंप्लीमेंट करना, जो कि हम कीवर्ड लिस्ट बना के कर सकते हैं, ठीक है। तो बहुत ही बहुत ही बहुत ज्यादा सिंपल है आपका negative keywords. Thank you so much.